कैसे हैं आप लोग? मैं विकासदीप pandey Perfect Academy की परिवार की तरफ से आपका बहुत हार्दिक स्वागत अभिनंदन कर रहा हूं। आप मेरे साथ Perfect Academy पे आ चुके हैं। आ जाओ सारे लोग, माफ़ी चाहूँगा पाँच मिनट लेट हूँ, दो चार पाँच मिनट तो दे ही सकते हो। सुमित जय हिंद गुरुदेव, तुम्हें भी जय हिंद सुमित। हिंद हमेशा हमारा अमर रहे, जिंदा रहे, सबसे ऊपर रहे। Gulshan good evening, Rihana good evening, Gauri sir इसका क्या मतलब होगा? गुड इवनिंग बड़े भाई, ठीक है आ, गजेंद्र मैं समझ गया। प्रियांशु सर कम फास्ट, आ गया आज बहुत जल्दी। सारे पहले फटाफट फटाफट आ जाओ। आज दिन बड़ा विशेष है, इसलिए विशेष है ना क्योंकि आज की तारीख है सत्रह सितंबर, और विशेष इसलिए है, सबसे पहला सुनो क्यों विशेष है। सबसे पहला इसलिए विशेष है क्योंकि आज विश्वकर्मा जयंती है। मतलब जो लोग लोहे वोहे का उद्योग करते हैं आज, मतलब उनके एक पूज्य हैं, भगवान हैं, उनका नाम है विश्वकर्मा। आज विश्वकर्मा जयंती है। और दूसरा आज हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का भी जन्मदिन है। तो आज दो बड़े लोगों का जन्मदिन है। Deepika good evening, Gaurav good evening, Gulshan, Sushma hello, हाँ सुषमा जल्दी आ जाओ, सारे आओ फटाफट। ठीक है, तो पहली बात तो मैं आपसे एक चीज़ ये कहना चाहता हूँ, देखिए अगर आप पठन पाठन के कार्य में लगे हैं और आपको अगर किसी भी विषय में कोई भी समस्या है या यदि आपको मुझसे बात करनी है तो आप Perfect Academy से कांटेक्ट कर सकते हैं। ऊपर जब मैं क्लास में पढ़ाऊंगा तो ऊपर Perfect Academy का नंबर रहता है। आपको किसी भी प्रकार की किसी भी एग्जाम में कोई भी समस्या हो तो आप वहाँ पे संपर्क कर सकते हैं और मेरी और आपकी वार्तालाप होने का वही एक साधन है। पहली बात। दूसरी बात ध्यान से सुनना, मैं आपको जैसे कुछ लोगों ने मुझे राय दी कि सर आप कुछ मोटिवेशन वाला या फिर कुछ मतलब कोट्स ऐसा डाला करो कि जिससे मोटिवेट हो, तो मैं उनको ये बताना चाहता हूँ ये सब बहुत बड़ी मूर्खता है। सच कह रहा हूं, आपके लिए सबसे बड़ा मोटिवेशन आपके माता-पिता हैं। आप कुछ भी कर रहे हैं, एक बार उनका चेहरा देख लेना, विश्वास मानो तुम तैयारी नहीं कर रहे हो, तुम्हारी अगर नौकरी लग गई ना तो तुम्हारे पुश्त के जीवन सुधर जाएगा। गारंटी देके कह रहा हूं, सरकारी नौकरी तुम्हारा और तुम्हारे आने वाली पीढ़ी दोनों के परिवार को दुरुस्त कर सकती है, सारी चीजें सही कर सकती है। और मोटिवेशन सबसे बड़ा, देखो तुम्हें किसी की जरूरत नहीं है, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा कि तुम्हें इनकी वीडियो विवेक बिंद्रा या संदीप माहेश्वरी की वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, वो लोग अपना काम कर रहे हैं, बात खत्म, मैं उनकी बुराई नहीं कर रहा हूं, लेकिन तुम्हारे लिए सबसे, यार हम लोग कहां से हैं एक बार ये सोचो तो भाई, हम लोग बहुत मध्यम वर्गीय परिवार के भाई, घिसट घिसट के तो ऊपर उठ रहे हैं, ऐसा पूरा जीवन भर चलेगा यार? तुम्हारे लिए मोटिवेशन तुम्हारे माता पिता हैं, तो एक बार उनका चेहरा देखो और तुम्हारे, मैं गारंटी देके कह रहा हूं, अगर एक बार तुम दिल से उनका चेहरा देखोगे, तुम अगर चार घंटा पढ़ दोगे तुम आठ घंटा पढ़ने लगोगे। समझ गए? ठीक है, फटाफट पहले आ जाओ। रूबी, प्रियांशु, दीपिका, सुमित, सुमित, हाँ सुमित से तो बात हो चुकी है मेरी। आ जाओ सारे।
ठीक है, आ, लक इंडिया बस, रात नहीं ख्वाब बदलता है, मंजिल नहीं कारवां बदलता है, जज्बा रखो जीतने का, क्योंकि किस्मत बदले ना बदले वक्त ज़रूर बदलता है। हाँ सही कह रहा है यार विकास, ये बात, इस विकास से मैं इस बात पे मैं मतलब पूरा का पूरा एग्री करता हूँ। समय सबका आता है और मुझे यकीन है आपका भी समय आएगा। और देखो टाइम नहीं बर्बाद करते क्योंकि टाइम बर्बाद करने का मतलब नहीं। एक घंटा में इतना डेटा देने वाला हूँ, अभी क्लास दे के कह रहा हूँ, एक घंटा में इतना अधिक डेटा देने वाला हूँ कि जितना और भी तुम Current Affairs की एक घंटा की क्लास कर लो, इतना डेटा मिलने वाला ही नहीं है। और सारा का सारा डेटा पहली बात ऑथेंटिक क्रॉस चेक करता हूं दो से तीन बार कि आपको कोई भी गलत डेटा डिलीवर ना करूं। लिखने में गलती हो सकती है, बोलने में गलती नहीं हो सकती है, इस बात की गारंटी दे रहा हूं। तो सारे के सारे के डेटा को करो, अपने अंदर याद करने की कोशिश करो, और मैं श्योर हूं ये डेटा आपके एग्जाम में फंसने भी वाला है। ठीक है, चलें फिर आगे। आ, कालू गुजर, राम राम भैया जी, कालू भाई राम राम। अमित शाह, अमित शाह ने कुछ इमोजी प्रणाम वाली भेजा है, मैं समझ गया अमित जी आपकी बात। ठीक है, आ जाओ आगे आते हैं। माँ सरस्वती, हे माँ शारदा, मुझे और मुझे जो भी अभी देख रहे हैं या आगे देखेंगे उनको पूरी ताकत दो। उनका मैं दिल से चाहता हूं कि आपका एग्जाम निकले। आप अगर किसी भी, किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, super tet या ctet, ssc, UP police, Delhi police या किसी भी एग्जाम की, या कभी या अगर आप आयोग की भी तैयारी कर रहे हैं तो आपका पेपर भगवान करे निकले। और इसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक माता की कृपा हो, वो है माँ सरस्वती। तो सब लोग माँ सरस्वती को प्रणाम करके इस क्लास को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। चलो आगे सारे। Anjali, Anjali good evening, Atul good evening. अब क्लास करते हैं। मैं आज आप लोग से बात करूंगा तो आप एक, मैं एक स्लाइड जैसी ही खत्म करूंगा, मतलब एक टॉपिक, फिर मैं आप लोगों से बात करूंगा, क्योंकि कुछ लोगों ने कहा है कि सर आप लास्ट तक बात करते हो तो ठीक नहीं लगता, बीच बीच में भी बात कर लिया करो। मैं जरूर आपसे बात करूंगा। अब हम लोग, आ, मतलब थोड़ा मुद्दे पे आते हैं। सारे लोग ध्यान से सुनना, वॉइस सबको क्लियर है ना, कोई दिक्कत तो नहीं ना? Prince good evening, good evening Prince. Sir voice नहीं आ रही, वॉइस तो आना चाहिए शिवम। क्या सबको वॉइस मेरी नहीं सुनाई दे रही है? अच्छा सब तो, अ, शिवम हो सकता है कि तुम अपने मतलब यूट्यूब पे, अ, मतलब फिर से मतलब बाहर से फिर से अंदर आओ, वॉइस तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है सर, स्टार्ट करो। ठीक है ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला डेटा, म-, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। अब सारी चीजों को पहले मैं आपको समझाऊंगा, फिर सारी चीजों को एक्सप्लेन करूंगा। ठीक है ठीक है, आ रही, अरे भैया आ रही है वॉइस, समझ गया भैया। अब इधर देखो गुलशन, देखो कोलकाता में एशिया का दूसरा सबसे गहरा स्टेशन, अरे पहले इंक तो ले लूं। कोलकाता में एशिया का, आ, मतलब एशिया का इधर देखो, कोलकाता में एशिया का दूसरा सबसे गहरा स्टेशन। अब गहरा स्टेशन क्या है भैया, एक बात बताऊं, एक डेटा बहुत सुनना ध्यान से। तुम्हारी जो दिल्ली में मेट्रो चलती है, मेट्रो का इतिहास सुन लो। हमारे भारत में मेट्रो उन्नीस सौ चौरासी में ही आ गया था। कब आ गया था? उन्नीस सौ चौरासी में ही मेट्रो ट्रेन चलने लगा था। और मेट्रो ट्रेन जहां पे चला था उन्नीस सौ चौरासी में, वो जगह है क्या? वेस्ट बंगाल का कोलकाता। कहाँ है? वेस्ट बंगाल का कोलकाता। पहली बात तो ये डेटा जान लो। डेटा ये है कि कोलकाता में एशिया का दूसरा सबसे गहरा स्टेशन, कहने का ये मतलब है कि बहुत मतलब जमीन की खुदाई करके एक स्टेशन है वो कोलकाता में है, और वो एशिया का सेकंड नंबर पे दूसरा सबसे गहरा स्टेशन है। यही एक डेटा है, वो जो है मेट्रो का स्टेशन वो उसको बनाया जा रहा है। क्लियर है ना? तो डेटा ये है कि कोलकाता में एशिया का दूसरा सबसे गहरा स्टेशन बनाया जा रहा है। ये जमीन से लगभग तैंतीस फुट पे बनाया जा रहा है। क्लियर है ना? कहां पे बनाया जा रहा है? कोलकाता में। ठीक है, अब कोलकाता की यही हूं मैं, यही तो आपको बताना चाहता हूं। ये तो हो गया आपका करंट कि कोलकाता में एशिया का दूसरा सबसे गहरा स्टेशन बताया जा, बन, क्या कहते हैं, बनाया जा रहा है। लेकिन पांडे यहीं पे एंट्री करेगा और इन सबको जितने भी वर्ड लिखे हैं इन सबको एकदम मटिया मेट कर देगा। अब सुनो, आई बात कोलकाता की। कोलकाता की आपको कहानी पता है कि कोलकाता हमारी पहले राजधानी थी, लेकिन उन्नीस सौ ग्यारह में जॉर्ज पंचम, याद है कि नहीं कहानी, उन्नीस सौ ग्यारह में जॉर्ज पंचम आए थे और राजधानी कोलकाता से कहां पे शिफ्ट करा दिए थे, आपको पता है न्यू दिल्ली। एकदम क्लियर है ना? उन्नीस सौ ग्यारह में जॉर्ज पंचम के द्वारा, सन बहुत याद रखना। और फिर पीछे आ जाओ, कोलकाता की ही कहानी भी बताऊंगा। कोलकाता किस नदी के किनारे बसा है? सबको पता है कोलकाता हुगली नदी के किनारे बसा है। और हुगली नदी और हुगली नदी की कहानी सुन लो, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। एक फरक्का बैराज है, कहां पे? फरक्का बैराज है। और ये जो फरक्का बैराज है वो है मुर्शिदाबाद। कहां पे है? मुर्शिदाबाद। बहुत ध्यान से सुनना, फरक्का बाज है, फरक्का बैराज है मुर्शिदाबाद। और मुर्शिदाबाद भैया जहां है वो लोकेशन है वेस्ट बंगाल, यानी कि वेस्ट बंगाल में है मुर्शिदाबाद, मुर्शिदाबाद में फरक्का बैराज। फरक्का बैराज में भैया गंगा नदी की धारा आ रही, ध्यान से सुनना, गंगा नदी की धारा आ रही है फरक्का बैराज के पास। फरक्का बैराज है मुर्शिदाबाद, मुर्शिदाबाद है वेस्ट बंगाल के पास। बहुत ध्यान से सुनना, फरक्का बैराज में गंगा नदी की धारा दो भागों में बढ़ जाती है। एक धारा बांग्लादेश में घुस जाती है और दूसरी धारा, ध्यान से सुनना, इधर ही अपने इंडिया में कलकत्ता की, की तरफ नीचे आ जाती है। एक धारा जो बांग्लादेश की तरफ जाती है वो है पद्मा, और दूसरी धारा जो अपने इंडिया में कोलकाता की तरफ आगे बढ़ जाती है उसको बोलते हैं हुगली।
यानी कि अब डेटा सुनो, कलकत्ता हुगली नदी के किनारे है, यानी हुगली नदी गंगा की धारा हुई। मैंने बताया, ध्यान से मेरी बात सुनना, मैंने बताया कि भैया गंगा नदी फरक्का बैराज में दो धाराओं में बंटती है, पद्मा और हुगली। पद्मा बांग्लादेश में चली गई और हुगली हमारे इंडिया में रह गई और हुगली नदी के किनारे कलकत्ता बसा है। क्लियर है डेटा? यानी हुगली नदी का मेन सोर्स क्या हुआ, यानी हुगली नदी किसकी उपधारा है? गंगा की। क्लियर है ना? अब मेरी बात सुनना, हुगली नदी के पास आप समझ गए कि कलकत्ता हुगली नदी के किनारे है। कलकत्ता का एक और नाम है, कलकत्ता को बोला जाता है पूर्वी भारत का प्रवेश द्वार। क्या बोला जाता है? पूर्वी भारत का प्रवेश द्वार। अब सुनते जाओ, डेटा सुनते जाओ, बताते जाऊंगा, जब एक बार पूरा खत्म कर दूंगा फिर आप लोगों से बात करूंगा। मन बहुत है बात करने का, लेकिन समझो। प्रश्न ये आता है कि कलकत्ता शहर की स्थापना किसने की थी? आंसर है जॉब चार्नॉक। मेरी बात सुनना, तीन गांव को मिला करके कलकत्ता बना है। बहुत पुरानी बात कर रहा हूं, अंग्रेजों के टाइम की बात कर रहा हूं, ये बात मैं कर रहा हूं 1690 के आसपास की। कब की? 1690 के आसपास की। किसी किसी किताब में सोलह सौ नवासी, किसी किसी किताब में सोलह सौ बानवे, लगभग 1690 के आसपास की मैं बात कर रहा हूं। सूतानाती, कालीकाता, गोविंदपुर, बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। सूतानाती, कालीकाता, गोविंदपुर, इन तीन गांवों को मिला करके अपना बना है क्या? कलकत्ता। क्या बना है? कलकत्ता। और जिन्होंने स्थापना की उस अंग्रेज का नाम है क्या? जॉब चार्नॉक। एक डेटा मिला, कलकत्ता हुगली नदी के किनारे है, इसको पूर्वी भारत का प्रवेश द्वार कहते हैं। तीसरा डेटा मिला सर, तीन गांवों को मिलाकर के कलकत्ता बना है, सूतानाती, कालीकाता, गोविंदपुर। और कलकत्ता जिस अंग्रेज ने स्थापना की उसका नाम है जॉब चार्नॉक। क्लियर है? अब इधर आ जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, कोलकाता ऐसा बंदरगाह है, कोलकाता ऐसा बंदरगाह है, देश का एकमात्र नदी बंदरगाह। आप देखोगे सारे के सारे ये जो बंदरगाह है ना, जो बहुत बड़े-बड़े सामान आते हैं शिप के जरिए, वो सारे के सारे समुद्र पे हैं। लेकिन कोलकाता पूरे हमारे भारत का सिर्फ एक ऐसा इकलौता बंदरगाह है जो नदी पे है। साफ लिखा है, कोलकाता ऐसा बंदरगाह देश का एकमात्र, जहां एकमात्र आज बहुत इंपॉर्टेंट डेटा हो जाता है, कोलकाता एकमात्र नदी बंदरगाह है जो समुद्र से 203 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। और खुद अपने दिमाग से लगाना कि सर कोलकाता में अगर बंदरगाह होगा तो किस नदी पे होगा? हुगली नदी, क्योंकि कोलकाता हुगली नदी के किनारे है। यानी कोलकाता वाला जो बंदरगाह है वो हुगली नदी के किनारे है और वो समुद्र से लगभग कितना किलोमीटर है? 203 किलोमीटर। और पूरे भारत का एकमात्र ऐसा बंदरगाह है जो नदी बंदरगाह है, समुद्र बंदरगाह नहीं है। ध्यान से सुनो, यही बतियां अंग्रेजी में लिख देते हैं, सोचते हैं हम बहुत काबिल हैं। ठीक है, एक चीज और, कोलकाता में एक एयरपोर्ट है, उस एयरपोर्ट का नाम है नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा। कभी-कभी पूछ लेता है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ है? कोलकाता में है, और कोलकाता वेस्ट बंगाल की कैपिटल है, ये तो पता होगा। और वहां की मुख्यमंत्री कौन है? ममता, अ, क्या, क्या, क्या नाम है उनका, अ, ममता बनर्जी जी वहां की मुख्यमंत्री हैं। क्लियर है ना? ठीक है, अब मेरी बात सुनना ध्यान से। मैंने आपको पहला करंट का डेटा क्या बताया था? करंट का डेटा मैंने तो आपको यही बताया था ना कि कोलकाता में एशिया का दूसरा सबसे गहरा स्टेशन है। सर तब एशिया का पहला सबसे गहरा स्टेशन कहां है, यह भी तो बताऊंगा ना। एशिया का यह भी सुनो, एशिया का, एशिया का सबसे पहला गहरा मेट्रो स्टेशन कहां पे है? हांगकांग में। अभी हांगकांग की लोकेशन भी दिखा रहा हूं और लोकेशन तुरंत ही दिखा दे रहा हूं। हांगकांग की लोकेशन देख लो पहले, सीधी सी बात है। हांगकांग एक्चुअली हांगकांग का जो हिसाब किताब है, मेरी बात ध्यान से समझना, अपने यहाँ पे मतलब अपने मैप में तुम चेक करने की कोशिश करना, इसमें एक्चुअली जूम वाला प्रोसेस नहीं है। हांगकांग के ऊपर जो मतलब जिसका अधिकार है वो है चाइना का। हांगकांग देश है लेकिन अधिकार भी है चाइना का। तो हांगकांग यहाँ पे आपको एकदम पास में मिलेगा, यहाँ के चाइना के। तो अपने मैप में आप लोग देख लेना। क्लियर है सारा का सारा डेटा? अब इधर आ जाओ, हम लोग जो बात कर रहे थे उसी की हम लोग बात करते हैं। तो मतलब आपको एक डेटा ये पता चला कि एशिया का पहला सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन हांगकांग है और दूसरा अपना कोलकाता है। इतना डेटा आपको पूरा का पूरा पता चल गया। आपको ये पता चल गया कि सर कोलकाता शहर की स्थापना जॉब चौरनक, जॉब चौरनॉक ने की थी और तीन जिन गांवों को उठाया था, सूतानाती, कालीकाता, गोविंदपुर। बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, यूपीपीसीएस में क्वेश्चन भी पूछ चुका है। आगे आ जाओ, ठीक है। पहला है हांगकांग, क्लियर है। अच्छा एक और डेटा, एक चीज मैं आपको और बताना चाहता हूं, यहां पे कोलकाता में एशिया, तो एशिया का भी तो हम लोग पोस्टमार्टम करेंगे। एशिया आपको पता है कि एशिया अब सबसे बड़ा महाद्वीप है, सारे महाद्वीपों में सबसे बड़ा है एशिया, क्लियर है ना। और भारत भी एशिया महाद्वीप में स्थित है। एक डेटा लेकिन ध्यान से सुन लेना, ये हमेशा एग्जाम में फंसाते हैं। एशिया महाद्वीप में बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, सबसे बड़ा आपको पता है सबसे बड़ा है क्या? एशिया। सबसे बड़ा है एशिया, अपना एशिया महाद्वीप जहां पे अपना भारत है, सबसे बड़ा है एशिया। लेकिन यही मजे की बात है, एशिया में देशों की संख्या है 48, मतलब एशिया महाद्वीप में टोटल देश हैं 48, और एशिया के बाद जो छोटा, उससे जो छोटा महाद्वीप है वो है अफ्रीका, और अफ्रीका द्वीप, अफ्रीका द्वीप में देशों की संख्या है चौवन। मजे की बात सुना, यानी एशिया से छोटा है अफ्रीका और देशों की संख्या में एशिया से है वो ज्यादा, और एशिया में देशों की संख्या है क्या? कम। क्लियर है ना? सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया, एशिया में देशों की संख्या है 48 और अफ्रीका में देशों की संख्या है कितनी? चौवन। ये मैं मजे की बात मैं आपको बताना चाह रहा हूं, ठीक है। इधर आ जाओ, हाँ तो एशिया की हम लोग बात कर रहे थे, अब इधर आ जाओ। सबसे पहले एक चीज और, अगर मैं आपको मैप में दिखाऊं, देखो जो एक एक जो देश है, इधर मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर ये एशिया महाद्वीप में एक्चुअली एक ये जो रसिया देश है ना, ये एशिया में भी आता है और यूरोप में भी आता है, मतलब ये दोनों देशों की, मतलब ये दोनों महाद्वीप में फैला है, बहुत बड़का वाला देश है, सबसे बड़ा देश है भाई।
रशिया दोनों के दोनों महाद्वीपों में फैला है, लेकिन मजे की बात है इसको किसमें कंसीडर किया जाए। अगर, अगर आप रशिया को एशिया में रखेंगे तो एशिया का सबसे बड़ा देश कौन सा हो जाएगा? रशिया हो जाएगा। लेकिन आप कहोगे सर ये तो चीटिंग है, वो तो यूरोप में भी फैला है। तो होता क्या है कि कभी-कभी माना नहीं जाता है, बहुत सी किताब में डेटा दे, दे दिया जाता है। देखो अगर ऑप्शन में रसिया लिखे, ये पूछे कि एशिया का सबसे बड़ा देश कौन सा और ऑप्शन में रशिया है, तब तो रसिया पे ही लगाना, सिंपल सी बात है, रूस पे ही लगाना। लेकिन अगर रूस नहीं है तब एशिया का सबसे बड़ा देश है चीन और सबसे छोटा देश है मालदीव। ध्यान से सुनना, अगर ऑप्शन में रूस नहीं है तब एशिया का सबसे बड़ा देश है चीन और सबसे छोटा देश है मालदीव। चीन की राजधानी है बीजिंग और मालदीव की राजधानी है माले। क्लियर है ना? चीन की राजधानी है बीजिंग और मालदीव की राजधानी है माले। पहले हम लोग आ जाएं अपने उसी स्लाइड में, देख लेते हैं और कुछ तो छूटा नहीं है, सिंपल सी बात है। आ, कहाँ गया, आ जाओ जल्दी। यही तो देखो, चीन सबसे बड़ा अगर रूस ऑप्शन में नहीं है तो, और सबसे छोटा माले। क्लियर है ना? मतलब मालदीव, मतलब सबसे छोटा माले, मतलब मालदीव, मालदीव सबसे छोटा है और उसकी कैपिटल क्या है? माले। यही मैं आपको बताया हूं। एक चीज और जान लो, एशिया की सबसे लंबी नदी, ये सब डेटा पूछता है यार इसलिए लिख दिया हूं। एशिया की सबसे लंबी नदी है यांगसी नदी। क्लियर है ना? और ये अगर तुम पूरा का पूरा देखोगे, विश्व की सबसे लंबी नदी है नील। ध्यान से सुनना, विश्व की सबसे लंबी नदी है नील, तीसरी पे है अमेजन, सॉरी दूसरे पे है अमेजन और तीसरे पे है यांगसी, मतलब सॉरी, आ, मतलब जो अपनी वही थी, आ, ये जो चाइना वाली जो नदी थी, आ, यांगसी नदी। क्लियर है ना? तो तीसरी कौन सी है? यांगसी। समझ गए? अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आपसे ये कहा जाए, ध्यान से सुन लो, विश्व की सबसे लंबी नदी नील, दूसरे पे अमेजन, तीसरे पे यांगसी, लेकिन एशिया की पूछा जाए तो एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यांगसी। ठीक है, और डेटा आ जाओ देख लो क्या है। ठीक है, और कुछ भी नहीं है। चलो इतना पहली बात सबको सारी चीजें समझ में आई। देवेश सर यू यूएसएसआर के कौन कौन से देश यूरोप में आते हैं? एक्चुअली यूएसएसआर का उन्नीस सौ बानवे में इनका विघटन हो गया, और यूएसएसआर की अगर आप पूरा का पूरा मिडिल एशिया कंट्री देखोगे और उधर यूरोप की कंट्री जो उस तरफ है जहां पे आ, आ, मतलब रशिया के द्वारा यूक्रेन पे अटैक हुआ है, वो सारी की सारी कंट्री पहले यूएसएस, यूएसएसआर के अंदर अजरबैजान वगैरह सारे के सारे यूएसएसआर के अंतर्गत आते थे। मैं जब आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा तो इन सब सारी की सारी चीजें मैं आपको यूएसएसआर के बारे में सारी की सारी चीजें समझा दूंगा। अभी तक यहां तक आपको सारी चीजें समझ में आई?
समझ गए? कलकत्ता की स्थापना जॉब चौरनौक, तीन गांवों का नाम बता दिया हूं, क्लियर है ना? सूतानाती, कालीकाता, गोविंदपुर। बस कोलकाता किस नदी के किनारे है? हुगली। हुगली किस नदी की उपधारा है? गंगा। एक धारा जाती है पद्मा बांग्लादेश में। उसके बाद एशिया महाद्वीप की बात कर लिया, एशिया महाद्वीप में देशों की संख्या 48 और अफ्रीका में देशों की संख्या है चौवन। आप खुद देखिए कि आपको एक करंट में कितना का कितना मैंने आपको मैक्सिमम डेटा दिया है। अभी एक बार देखो, फिर दोबारा सारी चीजें अच्छे से रिवाइज करो। मैं आपसे एक बात कह रहा हूं और, और ये बात बड़े दावे से कह रहा हूं, सारे के सारे लोग सुन लो मेरी बात, गौरव, सुषमा और देवेश और ये सारे के सारे मार्वल इंडियन, रुचि तिवारी और गजेंद्र, मेरी बात सारे के सारे लोग अभी जो ऑनलाइन हो और जो बाद में भी रहना, मेरी बात सारे ध्यान से सुनना। मैं आपको फिर कह रहा हूं, देखो रिकॉर्डेड वीडियो और लाइव वीडियो में बड़ा अंतर होता है। लाइव आकर के बोलना ना बहुत बड़ी बात है, सिंपल सी बात है। और ये मैं नहीं कह रहा हूं कि ये मेरे अंदर बहुत बड़ा, मतलब बहुत बड़ा मैं बहुत बड़ा वाला तीर चला रहा हूं। बात तीर चलाने की नहीं है। जो लोग लाइव वीडियो देते ना, एक बार उनकी लाइव वीडियो देखना, एक ही बार पांच लाइन बोलेंगे, वही लाइनियां पढ़ेंगे, वही लाइनियां पढ़ेंगे और आगे जाएंगे नहीं, और एक ही डेटा को पांच बार घुमा घुमा के देंगे। आप ये देखिए कि आपके एक करंट में कितना डेटा आपको मिल गया, और ये सारे डेटा को आप एक जगह पे लिखते रहिए और सारे डेटा को, सारे डेटा को अगर आपने याद कर लिया, मैं श्योर हूं आपका एग्जाम रुकने वाला नहीं है। क्लियर है? एशिया का, गुलशन जी, एशिया का सबसे बड़ा देश मैंने आपको बताया। अगर ऑप्शन में रूस होगा तो आप रूस को मारेंगे, रूस नहीं होगा तो आप चीन को टिक करेंगे। क्लियर है ना? अब हम लोग आगे चलते हैं। सारे के सारे लोग संतुष्ट हो गए ना, तो एक बार वो थंबनेल दिखा दो। अरे एक बार थंबनेल दिखा दो भाई। ठीक है, ठीक है अनु, ठीक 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 प्रियांशु, ठीक है, समझ गया मैं। अब चलो आ जाओ अगली न्यूज पे आ जाओ, अगली न्यूज पे आते हैं। अगली न्यूज, पहले तो अगली न्यूज का मैं आपको फोटो दिखा दूंगा। आज का ये बड़ा हॉट टॉपिक लेके आया है, मतलब हर जगह कोटेशन चल रहा है और हैशटैग भी हो रहा था, मोदी जी चीता लेके लौटे, मोदी जी चीता लेके लौटे, वाह वाह ताली बजाओ, मोदी जी चीता लेके लौटे। मैटर क्या है? देखो पहले चीता की कहानी सुनो। चीता की कहानी ये है ना कि हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ और हमारे यहाँ हम, हम आज़ाद हुए और चीता को भी हमने आज़ाद कर दिया। मतलब चीता हमारे यहाँ पे तब मतलब विलुप्त होने के कगार पे था और हमारे यहाँ आखिरी चीता उन्नीस सौ बावन में उसका भी मतलब शूट, मतलब शूट कर दिया गया, उसको भी उड़ा दिया गया, मतलब शिकार कर लिया गया। आपको पता है कि लोग, अ, मतलब जंगली जानवरों का शिकार करते हैं इनके खाल के लिए या फिर इनके और भी चीज़ों के लिए, मतलब अंग वंग को इनको बेचा जाता है। जैसे हाथी को वो वीरप्पन मारता था और उसका दांत बेच देता था और पूरा का पूरा जो भी मतलब पूरे मांस वांस वगैरह जो भी बिके।
तो इन जानवरों का किया जाता है शिकार और इनके खाल वगैरह को बेचा जाता है, इस वजह से ये हो जाते हैं विलुप्त। हमारे यहाँ चीता तो बहुत पहले से ही विलुप्त हो गया। चीता लाने के लिए दो पार्टियां लड़ भी रही हैं, दो पार्टियों का मैं नाम नहीं लूंगा, वो कह रही हैं हमने ये प्रोजेक्ट चलाया, वो कह रहे हैं हमने ये प्रोजेक्ट चलाया। देखिए प्रोजेक्ट कोई भी चलाया, लेकिन मोदी जी लेकर आ गए। और मोदी जी जहां से लेके आए हैं वो अफ्रीका से, एक देश है नामीबिया। अभी नामीबिया, अफ्रीका और मोदी जी तीनों का करेंगे, मोदी जी का तो नहीं करेंगे, मोदी जी अभी हैं, तीनों का हम लोग करने वाले हैं पोस्टमार्टम। क्लियर है ना? पोस्टमार्टम कहने का ये मतलब है, ये मत समझना कि मैं चीर फाड़ किया जाएगा, मतलब उनका एक एक डेटा उठा करके हम लोग पढ़ा जाएगा। पहले तो चीता की कहानी सुन लो, करंट क्या है पहले ये सुनो। करंट आपका ये है, बहुत इंपॉर्टेंट से मेरी मतलब ध्यान से मेरी बात सुनना। करंट आपका ये है कि मोदी जी उड़ गए कहां? अफ्रीका, और वहां से ले आए क्या? आठ चीता। एक्चुअली मोदी जी नहीं गए थे, मोदी जी ने विमान भेजा था और इनके लिए बाकायदा वही बड़का वाला विमान गया था भाई, छोटका नहीं गया था, बोइंग वोइंग गया था। और ये विमान सबसे पहले आया है, मेरी बात ध्यान सुनने की कोशिश करना, इंदौर। कहां पे आया है? इंदौर। बड़का वाला बोइंग वाला विमान गया है। सोचो चीता लाने विमान गया है, हम तुम कहीं फंस जाए तो कोई अइबे ना करे, समझे? चीता को लाने गया है बड़का वाला विमान, और वो भी चार्टेड था। चार्टेड का मतलब एकदम प्राइवेट, लेट के चीता आए एकदम आराम से, समझे? तो विमान गया है कहां? अफ्रीका का एक देश है नामीबिया, वहां पे गया है विमान। मेरी बात ध्यान से सुनना। तो डेटा ये आठ चीता लाया गया है। एक्चुअली इसमें पांच फीमेल हैं और तीन मेल हैं। क्लियर है ना? पांच, पांच मेल हैं और तीन एक मिनट रुक जाना, पांच मेल हैं और तीन फीमेल हैं, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, आठ चीता लाया गया नामीबिया से और इसको मध्य प्रदेश के, अब ये आठ चीता रखा कहा जाएगा? मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क। ये कूनो इस तरह से होगा, मध्य प्रदेश के कूनो। बहुत इंपॉर्टेंट डेटा मैं आपको फिर कह रहा हूं कसम से, ये अगर डेटा आपके एग्जाम में ना आया तो मेरा नाम तुम बदल देना। तुम कोई भी छोटा सा छोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये डेटा तुम्हें मिलने ही वाला है, इसलिए प्लीज हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अटेंशन होकर इस डेटा को सुन लो और समझ लो। मोदी जी नामीबिया से मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में लेके आए हैं क्या? आठ चीता। ये है करंट, क्लियर है ना? नामीबिया देश है अफ्रीका महाद्वीप में और जिसकी राजधानी है ये लिख दिया हूं मैं, क्लियर है ना? W I N D H O E A K, विधोएक, विधोएक इसको कहते हैं। अभी लोकेशन भी दिखा दे रहा हूं, तुरंत तुरंत अब लोकेशन दिखाऊंगा। हट सुनो, लोकेशन देखो, ये देखो, अरे अपने इंडिया से ऐसे ऐसे घूमते घूमते अगर मेडागास्कर के अंदर से जाओगे ना तो सबसे नीचे वाला देश मिलता है साउथ अफ्रीका, क्लियर है ना? और इसके ऊपरा एक ठो देश है, ये है नामीबिया। तो मोदी जी जो चितवा लेके आए हैं ना, यहीं से ऐसे उड़ा के ले आए हैं, क्लियर है ना? बोइंग से मोदी जी गए नहीं थे लेने, मोदी जी भेज दिया। अरे बड़े आदमी आज इनका बर्थडे आ जाएंगे चीता लेने, पता चले हर हर गंगे हो जाए, क्या मतलब है। ठीक है, समझ गए, इधर आ जाओ। तो मोदी जी चीता को लेके तो आ गए, आ जाओ जल्दी, कहाँ गए?
हाँ इधर आ जाओ। और नामीबिया से, नामीबिया की लोकेशन मैंने आपको दिखा दिया, नामीबिया अफ्रीका महाद्वीप में और विंडोएक वहां की क्या है, कैपिटल है। चीता की कहानी सुन लो। चीता बहुत खतरनाक जानवर है, दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला चीता है और चीता की स्पीड 100 से लेकर के 120 किलोमीटर तक हो सकती है। और ये होता कहना कि लोग कहते हैं और ऐसा है भी, ये हवा में ही रहता है, इससे तेज कोई जानवर दौड़ता नहीं है। लेकिन ये मतलब एक बार अगर छलांग मारे, लोग कहते हैं छलांग छलांग मार के ही दौड़ता है, लोग क्या कहते हैं डिस्कवरी में मैं एक बार देखा भी हूं, और ये लगभग हवा में सात सात मीटर तक रहता है, बहुत तेज दौड़ता है। कहते नहीं वो जो डायलॉग नहीं था, चीते की चाल बाजीराव की तलवार पे शक नहीं करते, कुछ ऐसे था ना, बड़ा बढ़िया था जो भी था। अब इधर आ जाओ, स्पीड इसकी दौड़ने की कितनी है, 100 से 120 किलोमीटर। एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा ध्यान से सुनना, चीता का वैज्ञानिक नाम, चीता का वैज्ञानिक नाम आप लोग एकदम ध्यान से सुन लो, स्पेलिंग रट लो, इंपॉर्टेंट डेटा है, एग्जाम में आ सकता है। A C I N O N Y X Acinonyx jubatus, ये वैज्ञानिक नाम है, थोड़ा सा टफ है, जो भी अभी हो सकता है टेढ़ हो जाए, लेकिन स्पेलिंग रट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। A C I N O N Y X J U B A T U S, रट लेना जरूर, ये चीता का वैज्ञानिक नाम है। लाया कहां गया है? कूनो नेशनल पार्क, तो उसके बारे में भी तो कुछ जानना है, मेरी बात ध्यान से सुनना। कूनो नेशनल पार्क अभी आपको पता चल गया भैया मध्य प्रदेश में। कूनो नाम क्यों पड़ा? कूनो नाम इसलिए पड़ा क्योंकि कूनो एक नदी है जो इस नेशनल पार्क के बीच में बहती है। कूनो एक प्रकार का रिवर है, नदी है जो इस नेशनल पार्क के बीच में बहती है। सर कूनो रिवर, सर ये तो हम पहली बार नाम सुन रहे हैं, पहली बार नाम नहीं सुन रहे हो, अभी बताता हूं कैसे नाम नहीं सुने, सारे के सारे लोग ध्यान दो। कूनो कूनो एक नदी है जहां पे कूनो नेशनल पार्क है, और ये नेशनल पार्क कहां पड़ेगा? मध्य प्रदेश में। कूनो एक नदी है और कूनो सहायक नदी है किसकी? चंबल की। यानी कूनो की धारा मिल जाएगी किसमें? चंबल नदी में। चंबल नदी का तो नाम सुने होंगे ना, और चंबल तुम्हें पता है किसकी सहायक नदी है? यमुना की। और यमुना किसकी सहायक नदी है? गंगा की। देख रहे हो कैसे डेटा दिया हूं, अरे कान वान भैया एकदम खोल के सुनो, दिमाग खोल के सुनो, पांडे का डेटा देख लो। कूनो एक नदी है सर, कूनो नदी है, सहायक नदी है चंबल की, चंबल सहायक है यमुना की, और यमुना सहायक है गंगा की। यानी कूनो लास्ट में मिलेगी कहां? अरे कूनो मिलेगी चंबल में, चंबल मिलेगी यमुना में, यमुना मिलेगी गंगा में, गंगा मिलेगा कहां? आपको पता है गंगा कहां पे मिलता है? सारे लोग को ये डेटा एकदम अच्छे से पता है कि गंगा नदी कहां मिल जाएगी, बंगाल की खाड़ी में जाके गिर जाएगी। क्लियर है ना सारा का सारा डेटा? तो कूनो नेशनल पार्क कहां पे? मध्य प्रदेश में। सर आपने ये बताया कि कूनो नेशनल पार्क के बीच में एक नदी बहती है, कूनो नदी है सर सहायक चंबल की, चंबल है यमुना की, यमुना है गंगा की। ठीक है, अब आगे आ जाओ।
फोटो देख लो। अच्छा एक चीज और है क्या विशेष, ये फोटो आज ही की फोटो है, ये मत समझना कि दो फोटो मैंने जोड़ दिया है। कूनो नेशनल पार्क में मोदी जी के ही द्वारा ये सारे के सारे मतलब पिंजड़े से छोड़े गए कि फिर भैया जाओ तुम लोग घूमो। और मोदी जी आज देख रहे हो एकदम पूरा हैट वैट लगा करके, एकदम बर्थडे है भाई, हैप्पी बर्थडे मोदी जी। आज पूरा एकदम हैट वैट लगा करके वहां पे जो मतलब हिसाब किताब बनाए ना, जैसे लग रहा है कि वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी कर रहे हैं, ऐसे लोग करते नहीं है कि एकदम पूरा, अरे आप लोग डिस्कवरी में देखे होंगे वो जो चीटा वीटा मार करके भूखा रहता है ऐसे खा लेता है, हाँ इसमें तो बहुत प्रोटीन है, वाह वाह हम तो मैं बहुत, मैं बहुत भूखा हूँ, मैं बहुत जिंदा रहूंगा, वो वाले एकदम पूरी वेशभूषा देखो, हैट है। बस वो दिक्कत ये है कि मोदी जी थोड़ा दूर रहिए, चीता है, ये नहीं जानता है कि आप बहुत बड़के नेता हैं। समझा रहा हूं मोदी जी को, अभी तक सारा डेटा क्लियर है। हाँ Bear Grylls, Prince Sharma Bear Grylls, हाँ भाई वो पता नहीं क्या क्या खा लेता है यार। Sir today I have Google difference between tiger, cheetah, leopard and, भैया इसमें बड़ा अंतर है, अभी मैं तुमको खुद डिफरेंस बता दूंगा। एक्चुअली ये जो चीता है, मेरी बात ध्यान से सुनना, ये कैट फैमिली का है। मैं कहूंगा ये बड़का बिल्ली है, तो कहोगे सर बिल्ली तो इतना बड़का क्यों है? है बड़का, पास जाओगे तो तुम्हें छुटका कर देगा ये, समझे? ये कैट फैमिली का है चीता। पहली बात ध्यान से सुनना, बहुत तेज है, बहुत ही ज्यादा तेज है। इसकी सबसे बड़ी खासियत है ये जब अपने शिकार को पकड़ता है तो लोग शिकार पकड़ते पेट से, ये शिकार पकड़, पकड़ता है गर्दन से, मुंडी तोड़ देता है। और मिनट से पहले मैं कह रहा हूं याद कर लो, वरना मुंडी टूट सकती है। सारे लोगों को डेटा क्लियर है? अरे भैया कुछ थंबनेल वगैरह भेज दो भाई, इतनी देर से मैं, सर टाइगर भी तो, हाँ सर टाइगर भी तो कैट फैमिली से, ये लगभग ये जितने खूंखार जानवर हैं ना, ये सब लगभग कैट ही फैमिली से हैं। Luck India by yes. Sunil Kumar sir Hong Kong गणतंत्र देश नहीं, हांगकांग गणतंत्र देश नहीं है, चाइना के अंडर में है। गणतंत्र मत बोल देना, गणतंत्र का मतलब समझते हो क्या होता है? रिपब्लिक का मतलब, रिपब्लिक का ये मतलब होता है, ध्यान से सुनो, गणतंत्र पहले शब्द का मतलब समझ लो। गणतंत्र जो तुमने इतना बड़ा वर्ड लिख दिया सुनील बाबू, पहले उसका मतलब तो जान लो। गणतंत्र का मतलब ये होगा कि किसी देश का जो सबसे हेड है वो, वो चुना जाएगा जनता के द्वारा। जैसे मैं आपको बता दूं, ब्रिटेन गणतंत्र नहीं है, क्योंकि ब्रिटेन का जो अभी भी हेड है, अभी आपको पता है वो जो एलिजाबेथ सेकंड वो जो मरी हैं, तो वो वहां की सबसे हेड थी, वो वहां की रानी कहलाती थी। गणतंत्र का ये मतलब हुआ, जैसे अपना भारत, जैसे अपने भारत के सबसे बड़े हेड कौन है, राष्ट्रपति होते हैं। तो गणतंत्र का ये मतलब होता है, रिपब्लिकन का ये मतलब होता है कि जो हेड है वो चुना जाएगा लोगों के द्वारा, ये होता है गणतंत्र। और हांगकांग में ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि चाइना का होल्ड है उस पर। ठीक है, सब लोग मेरे ख्याल से सब लोग, चाइना भड़क जाएगा। हाँ देवेश भाई, चाइना भड़क जाएगा, और चाइना भड़क गया, भड़क जाएगा तो हांगकांग को गायब भी कर देगा। लेकिन गजब सर, मजा आ गया आज की क्लास में। गौरव बहुत अच्छे बाबू, तुम्हें मजा मिले पूरा। ठीक है चलो अब आगे चलते हैं, ठीक है। हाँ अच्छा, मैंने ये जो तीन नदी का नाम लिया, यहां पे ध्यान से सुनना, एक तो चंबल नदी, एक यमुना नदी और एक गंगा नदी। इनका तो पहले तुम ये पहली बार सोर्स सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न में आता है कि इन नदियों का उद्गम स्थल क्या है। चंबल, ये चंबल है, ये ठीक से लिखना है, ये चंबल है, पूरा मैं साफ लिख दे रहा हूं, चंबल नदी है। चंबल नदी का जो सोर्स है एक जनपाऊ हिल्स है, जनपाऊ हिल्स है, कहां पे है? इंदौर में है, और इंदौर पड़ेगा मध्य प्रदेश में। क्लियर है ना? अच्छा, इंदौर का एक और Current Affairs है, मैं आपको बताऊंगा, अभी समझाऊंगा। इंदौर, इंदौर बार बार नाम आ रहा है, ये कल मैं अभी आपको समझा दूंगा, कल आपको स्लाइड भी पूरा बना दूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। चंबल कहां से निकलता है? जनपाऊ हिल से, जो कि पड़ेगा इंदौर के पास, और इंदौर है मध्य प्रदेश में। गंगा का तो बच्चों बच्चों को रटा है, गंगोत्री ग्लेशियर यानी उत्तराखंड से, और यमुना का सबको पता है यमुनोत्री से, और वो भी कहां है? उत्तराखंड से। तो बस आपको चंबल का जानना था, क्योंकि गंगा यमुना आपको पता ही होगा। तो चंबल नदी कहां से निकली है? चंबल नदी निकली है जनपाऊ हिल्स, जनपाऊ हिल्स है एक जो पड़ेगा इंदौर में, और यानी कि मध्य प्रदेश में। ठीक है पूरा डेटा? आ, हाँ ठीक है, सारा इधर का हो गया क्लियर। अब पीछे आ जाता हूं। मोदी जी की एक बार, मोदी जी को एक बार हैप्पी बर्थडे बोल दो भाई। ठीक है, मोदी जी हैप्पी बर्थडे। चलो अब इधर आ जाओ आ, फिर से। अच्छा एक चीज और आपको मैं एक चीज ये बताना चाहता हूं, ध्यान से सुनना, ये थोड़ा एक्स्ट्रा डेटा है कि चीता हमारा राष्ट्रीय जानवर नहीं है। हमारा राष्ट्रीय जानवर क्या है? बाघ है। अभी मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा, वो भी बाघ कौन सा, एक अलग ही रेखाधारी वाला बाघ है, अभी उसके बारे में मैं समझाऊंगा। पहले आप कुछ हमारे राष्ट्रीय प्रतीक जान लीजिए, बहुत ही जरूरी है। राष्ट्रीय प्रतीक का मतलब हो गया नेशनल सिंबल। कुछ मैं नेशनल सिंबल आपको बताना चाहता हूं, और जो अब मैं गारंटी दे रहा हूं ऐसे नेशनल सिंबल के बारे में ऐसे ऐसे डेटा मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं जो आप हो सकता है सुने होंगे, क्योंकि मैं सारे लोग को नहीं कह रहा हूं, लेकिन आपको सारी चीजें, कुछ चीजें आपको विशेष मिलने वाली है, क्योंकि क्लास है pandey की। ध्यान से सुनना, सारे लोग आ जाओ, ठीक है। हाँ सुनील, गौरव, ठीक ठीक ठीक। अब दो, थोड़ा दो मिनट देख लो नेशनल फ्लैग। देखो पहली बात, जो हमारा तिरंगा झंडा है, आपको पता है ये हमारा तिरंगा झंडा, ये हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है, और बीच में चक्री बना दो। तिरंगा झंडा के सबसे ऊपर केसरिया और ये ग्रीन कलर है, फर्जी टाइम नहीं वेस्ट कर रहा हूं। इसका शेप जान लो, ये वाला शेप होता है तीन और ये वाला शेप होता है दो, तीन और दो के अनुपात में होता है, सबको पता है। ये डेट इंपॉर्टेंट है। हमारे संविधान सभा के द्वारा तिरंगा को एक्सेप्ट कब किया गया है? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। ये डेटा उससे भी अधिक इंपॉर्टेंट है। बार बार प्रश्न आ जाता है कि तिरंगा की डिजाइन किसने की? तिरंगा की डिजाइन करने वाले थे पिंगली वेंकैया। बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। तिरंगा झंडा के डिजाइन करने वाले थे पिंगली वेंकैया जी, और ये गांधी जी के शागिर्द थे, मतलब गांधी जी के साथ में रहते थे। क्लियर है ना? इनको मतलब डिजाइन करने का जो मतलब, आ, मतलब बोला गया गांधी जी के ही द्वारा। तो अपने तिरंगा झंडा को डिजाइन किसने किया? पिंगली वेंकैया ने। और सबसे अधिक इंपॉर्टेंट डेटा, हमारे आजादी के चालीस साल पहले, आजाद हुए हैं सैंतालीस में और चालीस साल पहले यानी उन्नीस सौ सात में हमारे झंडे को फहराया गया था, वो भी किसके द्वारा, ये डेटा आप लोग नहीं जानते होंगे। मैडम भीकाजी कामा, इनका नाम है मैडम भीकाजी कामा। क्या नाम है? भीकाजी कामा, भीकाजी कामा पटेल। इनके द्वारा, मेरी बात ध्यान से सुनना, मैडम भीकाजी कामा, इनका ये पूरा नाम है भीकाजी पटेल कामा। इनके द्वारा जर्मनी में 1907 में first Indian flag was hosted, मतलब पहली बार झंडा हमारा किसके द्वारा फैलाया, फहराया गया? मैडम भीकाजी कामा के द्वारा। कहाँ? जर्मनी में। सन लिख लो 1907। दिमाग में अपने रट लेना। डिजाइन किया है पिंगली वेंकैया ने, लेकिन पहली बार फहराने का श्रेय किसको दिया जाता है? मैडम भीकाजी कामा को। क्लियर है ना? और संविधान सभा के द्वारा तिरंगा को कब स्वीकार किया गया? 22 जुलाई 1947। एक एक लोग एक एक डेटा ध्यान से सुनना, तुम्हारे हाथ जोड़ रहा हूं, बात तिरंगा की है, अगर डेटा ध्यान से सुने नहीं तो चीर फाड़ दूंगा, गारंटी दे रहा हूं, क्योंकि तिरंगा से कोई मजाक नहीं। सीधी बात, देशभक्ति कूट कूट के है, क्योंकि भारत जैसा कोई देश ही नहीं, विश्वास मानो। कहीं जाना घूम आना, अगर कहीं पाकिस्तान पाकिस्तान में होते ना तो रोते, कुछ भी नहीं है भैया। नेपाल नेपाल चले जाते, कुछ है यहाँ, वहां पे कुछ मिलेगा आम लीची वीची खाने को। यहाँ इतना ऐसा मौसम है भाई, अभी गर्मी अभी ठंडी। अब तुम्हें पता है कितना बढ़िया मौसम चल रहा है, 4 दिन से बारिश हो रही है, मजेदार मौसम है, लग ही नहीं रहा गर्मी थी। रात में पंखा बंद करना पड़ता है भैया, जूड़ी लगती है, इतनी ठंडी लगने लगी है, हुरुर हुरुर कांप रहा हूं। इधर देखो, तिरंगा से मजाक नहीं। न, राष्ट्रीय गान आ गया, पता है रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया है, सिंपल सी बात है, क्लियर है ना। तो इसमें तो ज्यादा तो आपको जानना नहीं है, रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा अपना राष्ट्रीय गान जनगण मनगण लिखा गया है। एक चीज मेरी बात सुनना, जनगण मनगण के बारे में एक चीज ध्यान से सुन लो, जनगण मन पूरा पूरा गाओगे 52 सेकंड लगेगा और 5 स्टेंजा है। जनगण मन पूरा गाओगे तो 52 सेकंड लगेगा, 5 स्टेंजा है। लेकिन जो जनगण मन हमारा राष्ट्रीय एंथम के रूप में स्वीकार किया गया वो 20 सेकंड वाला, मतलब पहला ही स्टेंजा ही बस स्वीकार किया गया जो 20 सेकंड में कंप्लीट हो जाता है। क्लियर है ना? ये बात ध्यान से सुनना। जनगण मन को कब स्वीकार किया गया हमारे संविधान सभा द्वारा? डेट भैया याद कर लो, ये सब डेट तो समझौता वाला नहीं। 24 जनवरी 1950 को जनगण मन को क्या कर लिया गया, स्वीकार कर लिया गया। और सबसे पहली बार जनगण मन को 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता सेशन, कलकत्ता सेशन का मतलब ये हुआ, ध्यान से सुनना, आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा हर साल दिसंबर के महीने में सारे लोग बैठ करके मीटिंग करते थे कि देश को कैसे आजाद कराएंगे। तो 1911 वाला सेशन हुआ था कलकत्ता में और सबसे पहले जनगण मन गाया गया 1911 में। क्लियर है डेटा? तो जनगण मन सबसे पहले 27 दिसंबर 1911 में गाया गया। पीछे आ जाओ, और क्या लिखा है, मेरी बात सुनो कंप्लीट। हाँ, ये 5 स्टैंजा में मैंने तुमको बता ही दिया। 1911 में गाया गया आईएनसी मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन में, और उस अधिवेशन की अध्यक्षता मतलब कौन थे प्रेसिडेंट, उनका नाम है पंडित बिशन नारायण धर।
27 दिसंबर 1911 के जो सेशन की अध्यक्षता किसने की थी? पंडित बिशन नारायण धर। क्लियर है ना सारा का सारा डेटा? अभी अभी आगे रुक जाओ, अभी और बहुत चीज है, फिर उसके बाद बात कर रहा हूं, बहुत मन है बात करने का, लेकिन रुक जाओ। नेशनल सॉन्ग, वो तो राष्ट्रीय गान था, ये राष्ट्रीय गीत है। वंदे मातरम सबको पता है, लिखे भी हैं बंकिम चंद्र चटर्जी और उनकी एक किताब है आनंद मठ, उसी से उठाया गया, ये सबको बात पता है। लेकिन एक चीज जान लो, इसकी डेट, इसको भी 24 जनवरी 1950 में स्वीकार किया गया और सबसे पहली बार इसको कब गाया गया है? अठारह के सेशन में गाया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, ध्यान से सुन लो। सबसे पहली बार वंदे मातरम अठारह यानी मजे की बात है कि जनगण मन से पहले ही वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामलाम मातरम वंदे मातरम गाया जा चुका है। क्लियर है ना डेटा? जनगण मन से पहले ही वंदे मातरम को गाया जा चुका है। सन देख लो ध्यान से, अठारह वो था 1911। क्लियर है ना? 1911 में जनगण मन, अठारह में वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामलाम मातरम। अब मेरी बात ध्यान से सुना सर, उन्नीस सौ छियानवे के सेशन की अध्यक्षता किसने की? ये लो उनका नाम, उनका नाम है रहीमतुल्ला सयानी। क्या नाम है? अठारह सौ छियानवे के आईएनसी के अधिवेशन जो हुआ है कलकत्ता में, और उसकी अध्यक्षता किसने की? ये भी कलकत्ता में हुआ था, 1911 भी वाला भी कलकत्ता में हुआ था, और उसकी अध्यक्षता किसने की है? अठारह सौ छियानवे वाले की रहीमतुल्ला सयानी। क्लियर है सारा का सारा डेटा? अब आगे आ जाओ, अब अपना आ गया राष्ट्रीय पशु, नेशनल नेशनल एनिमल, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी को बोलते हैं द मैग्निफि द मैग्निफिसेंट टाइगर. Clear है ना? और इसका वैज्ञानिक नाम देख लो, वैज्ञानिक नाम है उसका पैंथेरा टिग्रिस। क्या नाम है वैज्ञानिक नाम? वैज्ञानिक नाम जरूर रट लेना, एक जम्मू वैज्ञानिक नाम, उसका असली वाला नमुआ पूछे तो अखियां मूंद करके बता दूं, लेकिन वैज्ञानिक नाम पूछते हैं, मन करता है कूच दूं मुहा हुआ उनका, लेकिन भैया याद करना पड़ेगा। तो अपना राष्ट्रीय पशु का वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टिग्रिस याद कर लो, और अपनी राष्ट्रीय पक्षी है मोर, उसका भी वैज्ञानिक नाम याद कर लो, पावो पावो क्रिस्टकस, बहुत कठिन है। और कमल का फूल आपको पता है, कमल का फूल तो पीछा छोड़ेगा नहीं, और उसका भी वैज्ञानिक नाम ये लिखा है, बहुत टफ है, याद कर लेना, बोल नहीं पाऊंगा, सिंपल सी बात है। क्लियर है ना? और आगे देख लें और क्या है नेशनल सिंबल में, ठीक है, कुछ भी नहीं है, सारा डेटा बता दिया। अब बताओ, अब बात करते हैं, समझ गए? शिवम कुमार कुमार सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। पैराग्राफ स्टेंजा, अच्छा रुचि तिवारी स्टेंजा, स्टेंजा का मतलब जैसे होता नहीं, मैं बता दूं, जनगण मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता, इस तरह से पूरा पांच स्टेंजा में है, जहां पे रुकना है। और अगली जब आप जनगण मन को देखिएगा, आप डाउनलोड कीजिएगा, तो जहां पे स्टेंजा का मतलब ये होगा कि जहां पे एक लाइन कंप्लीट हो जाए और नई स्लाइड से चीजें स्टार्ट हो जाए, दो लाइन छोड़ के। जैसे तुम कहानी नहीं लिखी होती है, कहानी इस तरह से पहले चार पांच लाइन में लिखी होगी, फिर यहां पे खत्म होगी, फिर नई कहानी यहां से स्टार्ट होगी, तो इसी को बोलते हैं स्टेंजा। क्लियर है ना? अरे कहानी बहुत से स्टेंजा, बहुत से पार्ट में, कुल मिला के स्टेंजा का बहुत सरल में मतलब ये समझो, स्टेंजा का मतलब ये है कि पूरे के पूरे गीत को बहुत से पार्टों में रखा गया, उसी को बोलते हैं स्टेंजा। क्लियर है?
जलीय जीव, हाँ गंगा डॉल्फिन, जलीय जीव, गुलशन मैं आपको बता दे रहा हूं, गंगा डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन है एक जलीय जीव। अरे कुछ तो बात के लिए छोड़ दो भैया, सब कुछ आज ही थोड़ी बताऊंगा, क्योंकि अभी तो करंट की क्लास है ना। अभी मुझे पता है आर्टिकल भी बचा है, कल से मैंने आपको आर्टिकल बताना स्टार्ट किया और मैं आपको रोज 10-10 12 आर्टिकल बता बता करके सारा आर्टिकल रटवा दूंगा। और एक चीज और, आज एक बहुत जरूरी बात करनी है, सारे के सारे लोग सुन लो, बहुत ही जरूरी बात है, कुछ इस क्लास को ही लेके बात है, तो इसलिए आ, उस चीज को जरा ध्यान देना। Anurag, I am always quite impressed with the your tactics that you have been using since I have enrolled myself towards. बाबू इतनी लंबी अंग्रेजी क्यों लिख दोगे यार, इतना थोड़ी लिखा जाता है, बस इमोजी बनाओ हंसने वाला, वही बहुत है। सर सरस्वती नदी कहाँ विलुप्त हो गई है? देखो सरस्वती नदी को ये माना गया है, मेरी बात सुनो बाबू, ज्योग्राफी में मत जाओ, सरस्वती नदी को ये माना गया हरियाणा के मतलब क्या कहते हैं घग्गर में ही ये विलुप्त हो जाती है। क्लियर है ना? अब अपने मेन डेटा पे आ जाते हैं। किसी को ये बताओ पुराना पढ़े हो, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं, अब पहले उसकी बात करो। हरियाणा में विलुप्त हो जाती है सरस्वती नदी, ये माना जाता है, और अदृश्य रूप से माना जाता है कि वहां इलाहाबाद में मिलती है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। इलाहाबाद में तीन नदियों का संगम है, गंगा, गंगा, यमुना और सरस्वती, लेकिन सरस्वती दिखती नहीं है, बस दो ही नदी का संगम दिखता है। सुमित जी तलवार पत्रिका मैडम भीका जी, हाँ बहुत अच्छे सुमित, बहुत अच्छे, बहुत प्यारे सुमित, तुमने एकदम सही बताया। तलवार पत्रिका का आ, मतलब क्या कहते हैं, आ, क्या कहते हैं वितरण मैडम भीका जी कामा जी के द्वारा हुआ और इन्होंने सबसे पहली बार झंडा को फहराया। ठीक है, अब आगे आ जाओ। ठीक ठीक ठीक, समझ गया मैं सारा का सारा। ये चीता वाला बता दिया, अभी मोदी जी आएंगे, मोदी जी हैप्पी बर्थडे फिर से अगेन। चलो आगे आओ। एक अब डेटा सुन लो, विनेश फोगाट का आप लोग नाम सुने होंगे, इन्होंने कुश्ती चैंपियनशिप, चैंपियनशिप में दो पदक जीते हैं। डेटा इंपॉर्टेंट है, जान लो विनेश फोगाट कौन है, आपको पता है भारतीय पहलवान है। अभी उनकी मैं आपको फोटो दिखा दे रहा हूं, ये नहीं ये तो रॉबिन उथप्पा हैं, बहुत प्यारे हैं, इनके भी बारे में सुन लो डेटा। रॉबिन उथप्पा ने कहा है कि हम क्रिकेट से संन्यास ले लिए हैं, अब हम मैच मतलब आईपीएल खेलेंगे, पैसा कमाएंगे, लेकिन वनडे टेस्ट और टी ट्वेंटी नहीं खेलेंगे। इनको मौका ही नहीं मिला तो खेलेंगे क्या, सिंपल बात है। भारत का ये एक चीज सुन लो, भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर यानी कि मेरा घर, भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर किसको चुना गया है? दार्जिलिंग चिड़ियाघर को। पूरे भारत में जितने चिड़ियाघर हैं उसमें सबसे अच्छा चिड़ियाघर चुना गया है कौन सा? दार्जिलिंग चिड़ियाघर। और आपको पता है कि दार्जिलिंग कहां पड़ता है? वेस्ट बंगाल में। क्लियर है ना? तो चिड़ियाघर का मतलब अंग्रेजी बोल दे रहा हूं, जू होता है। तो सब पूरे भारत का सबसे बढ़िया चिड़ियाघर कौन सा चुना गया है? दार्जिलिंग का चिड़ियाघर। यही है वो विनेश फोगाट, अभी लिखा हो ना, विनेश फोगाट ने क्या जीता है? कुश्ती चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय पहलवान बनी है। तो विनेश फोगाट का याद रखना नाम। पूछ एग्जाम में जानते हो प्रश्न कैसे आता है, विनेश, विनेश फोगाट किस खेल से है, तो तुम बता देना पहलवान है। देख लो बॉडी सॉडी दिखा रही है।
ठीक है, चलो आ जाओ, ये डेटा सुनो। पहली तो वो बात सुन लो, अभी ऊपर मत देखना, नीचे यहाँ पे ही देखो। मैंने चिड़ियाघर की बात की थी, मेरी बात ध्यान से सुनना। चिड़ियाघर जो जैसे दिल्ली में होगा, लखनऊ में है, कानपुर में, ऐसे बहुत जगह है, तो सबसे सुंदर वाला है दार्जिलिंग वाला। चिड़ियाघर को जो पूरे के पूरे बॉडी को, मतलब पूरी की पूरी चिड़ियाघर का रख रखाव कौन करेगा, उस बॉडी को बोला जाता है सेंट्रल जू अथॉरिटी। क्या बोला जाता है? इंपॉर्टेंट डेटा है, मैं आपको बता दूं, पर्यावरण पशु पक्षी को लेकर के बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चिड़ियाघर का रख रखाव करने की जिम्मेदारी होती है CZA के ऊपर। CZA का फुल फॉर्म है सेंट्रल जू अथॉरिटी और ये होता है under the ministry of environment, पर्यावरण मंत्रालय के अंतर अंतर्गत सेंट्रल जू अथॉरिटी काम करती है। और इसका काम है कि चिड़ियाघर की क्या करना, रख रखाव, सुरक्षा, सारा का सारा व्यवस्था करना। और इसकी स्थापना हुई है ईयर सुन लो उन्नीस सौ बानवे में। कब स्थापना हुई है, किसकी? केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण की। अब ऊपर वाली न्यूज में आ जाओ। भारत का पहला, मैं फिर आपको बोल दिया हूं, मां कसम खा के बोल रहा हूं, जहां वर्ड पहला आ जाए वो डेटा सबसे अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत का पहला लिथियम आयन सेल निर्माण और संयंत्र तिरुपति, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब लिथियम क्या है, एक्चुअली लिथियम के द्वारा एक बैटरी बनती है, जैसे आपके मोबाइल वोबाइल में जो मतलब टेक्नोलॉजी यूज हो रही है वो लिथियम वाली टेक्नोलॉजी बहुत मतलब डिमांडिंग में है। तो लिथियम में ध्यान से सुनना, लिथियम आयन, ये आयन है, लिथियम आयन सेल निर्माण संयंत्र, संयंत्र का मतलब पूरे की पूरी मैन्युफैक्चरिंग की पूरी की पूरी फैक्ट्री होगी। लिखा है इंडियाज फर्स्ट लिथियम आयन है ये, आ, मतलब आयन सेल, ये गलत लिखा, आयन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, मतलब निर्माण करने का जो सेल वेल का निर्माण करने का जो प्लांट है वो कहां पे लगाया है, तिरुपति में। और तिरुपति है कहां, आंध्र प्रदेश में। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डेटा है, क्लियर है ना। अब लिथियम के बारे में जान लो, बोला अब लिथियम, तो लिथियम के भी बारे में सुन लो ना। लिथियम आपको पता है उसका सिंबल क्या है, लिथियम का सिंबल है एल आई, क्लियर है ना। और इसकी परमाणु परमाणु संख्या जानना बहुत जरूरी नहीं है, ये डेटा बहुत जरूरी है। लिथियम प्रकृति की सबसे हल्की धातु है, पहली बात ये मेटल है, लिथियम प्रकृति की सबसे हल्की, सबसे हल्की धातु लिथियम है। और दूसरा, जब सबसे हल्की पता चल गया तो सबसे भारी भी तो पता चले। सबसे भारी धातु है ओसियम, और ओसियम का जो सिंबल होता है OS होता है, क्लियर है ना। जैसे लिथियम का Li होता है और ओसियम का OS होता है। यहां तक डेटा सबको समझ में आ गया, और आगे देख ले रहा हूं। हाँ एक चीज और ध्यान से सुन लो, फिर उसके बाद बात करते हैं। ये रोजर फेडरर हैं, बहुत भड़के वाले हैं भैया, ये टेनिस वेनिस ऐसा मार देंगे आंख तुम्हारी फूट जाएगी। मेरी बात ध्यान से सुनना। रोजर फेडरर ने भी कह दिया अब हम लेंगे क्या, संन्यास, क्लियर है ना। इन्होंने भी संन्यास की बात कर ली। आपके एग्जाम में आता है किस देश के थे, स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड की कैपिटल आपको अब तो रट गई होगी, बर्न है, क्लियर है। और फिर उसके बाद राफेल और दो प्लेयरों का नाम जान लो कि ये लोग कौन है। मेरी बात सुनना, राफेल नडाल बहुत बड़े वाले भी टेनिस के प्लेयर हैं, इनका संबंध है स्पेन कंट्री से। और नोवाक जोकोविच भी बहुत बड़े वाले प्लेयर हैं, इनका संबंध है सर्बिया से। जैसे आपके एग्जाम में प्रश्न आ जाता है कि नोवाक जोकोविच जो कि टेनिस के खिलाड़ी हैं, क्योंकि टेनिस के खिलाड़ी सबको पता है ये किस देश के हैं, सर्बिया के, राफेल नडाल स्पेन के, इन सब का लोकेशन। मैं मेरी बात सुनो, मैं कोशिश तो करूंगा आपको सब चीज़ को दिखाने की, लेकिन जो जो चीज़ मैं जो भी देश का नाम आया करे आप खुद से उसकी लोकेशन मैप में चेक कर लिया करो। अब आ जाओ, थोड़ी सी कर लेते हैं बात, क्योंकि हाँ अब तो मैप ही है, अब आ जाओ बात कर लेते हैं। ठीक है, हटा देता हूँ, पहले इधर आ जाओ, आ जाओ सारे फटाफट आ जाओ। अनुराग सिंह आज लगा रहे हो, आग लगा रहे हो बाबू, आग मत लगाओ, पानी वानी यहाँ व्यवस्था नहीं है। कुछ मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, बहुत जरूरी है बात। देखो मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। सारे जितने भी लोग मुझे अभी देखते हैं और बाद में देखते हैं, मैं उनका बहुत दिल से आभार करता हूँ, बहुत मतलब धन्यवाद करता हूँ कि आप मुझे देख रहे हैं। लेकिन विश्वास मानिए, जितना फ़ायदा मुझे हो रहा है ना, उससे ज़्यादा मैं आपको फ़ायदा देने की कोशिश करता हूँ। मुझे लगेगा मेरी मेरी तुम पूरी क्लास देख लेना, एक से दो बार तुम देखोगे, तुम तुम खुद देखना कितना ज़्यादा मैं कंटेंट देता हूँ और लोगों की क्लास। भाई ऑनलाइन आके मैं फिर कह रहा हूँ, मैं बहुत बड़का वाला नहीं हूँ कि मैं बहुत बड़का बोलने वाला बुलवैया बनाऊँ। बात क्या है ना, मैटर ये कहने लोग ऑनलाइन आके वही पांच बार लाइन रिपीट करते हैं। कुछ बात ये जरूरी थी ना कि कुछ दिन अब आपकी क्लास ये रुकने वाली है और ये कंटिन्यू होगी एक अक्टूबर से या एक या दो अक्टूबर से कंटिन्यू होगी, क्योंकि कुछ मतलब मेरा कुछ व्यक्तिगत कार्य पड़ा है, तो कुछ दिन ही आपकी क्लास चलेगी नहीं, तो सारे लोग घबराना नहीं, मैं हूँ यहीं पे, एकदम चिंता करने की बात नहीं है। और एक चीज़ और, ये चीज़ें कंटिन्यू एक दो अक्टूबर से हो जाएगी, तो फिर आप कहोगे सर ये सारा का सारा ये छूटा, ये कैसे कवर होगा? मैं जिस दिन आऊँगा उस दिन लूँगा मैराथन क्लास, मतलब लगातार छः से सात आठ घंटा मैं लाइव रहूँगा और पूरे के पूरे सितंबर महीने का एक ही दिन में सारा का सारा Current Affairs तुम्हारे कुरेह दूंगा कि भैया ये लो, पूरा का मैराथन करूंगा पूरा, जब तक पूरा सितंबर, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, माझी बन जाऊंगा, पहाड़ वहाड़ तूर दूंगा। मेरी बात ध्यान से सुनना, पूरा का पूरा सितंबर का डेटा जैसे ही आऊंगा पूरा का पूरा लाइव क्लास लूंगा और मैराथन क्लास में आपको पूरा डिलीवर कर दूंगा। मतलब मैं जब से आपका साथ दूंगा, यानी सितंबर से साथ दिया हूं, pandey गद्दार नहीं है, पहले ही बता रहा हूं, पूरा का पूरा सितंबर का Current Affairs खत्म कर दूंगा। बस मेरी बात इतनी है, अब आप लोग बोलो। हाँ सुमित, दार्जिलिंग की चाय पहला जीआई टैग मिलने वाला। अतुल जी मैं कुछ नोट्स, ठीक है अतुल जी, मैं मतलब मैनेजमेंट से बात करके, अब मुझे ये सब पता है अतुल जी ना, मैं बहुत गवार आदमी हूँ, मैं सच कह रहा हूँ, मुझे टेक्निकल नॉलेज एकदम नहीं है, इसको स्वीकार करने में कोई है मतलब सच में नहीं पता है, तो मैं इनसे बात करता हूँ, कुछ शायद पिन विन करते हैं क्या कि जिनको डाउनलोड हो जाता है, तो मैं बात करता हूँ और कुछ ना कुछ आपकी व्यवस्था करवाता हूँ अतुल जी। ओके सर जी, देवेश समझ गया, ठीक है। आप लोग को अपडेट मैं जैसे आऊँगा आप सारे लोगों को अपडेट पता चल जाएगा, क्योंकि मैं आप लोग एक बार Perfect Academy पे विजिट कर लेना। ये मैं एक दो अक्टूबर की मैं बात कर रहा हूँ, तो फिर से मैं कंटिन्यू हो जाऊंगा। अनुराग सर आपको यहाँ देखने आता हूँ, बड़ी खुशी मिलती आपको देख के। अनुराग तुमसे मुझसे ज़्यादा तुम खुश नहीं हो सकते हो, क्योंकि मैं तुम्हारा मैसेज देखता हूँ, बहुत खतरनाक अंग्रेजी लिख देते हो भाई।
ठीक है सब लोग, कोई दिक्कत? सुषमा जी बड़े भैया, ठीक है सुषमा, 2 अक्टूबर को आते ही महात्मा गांधी का डाटा आएगा। नहीं, 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी का, मैं आपको बोला ना, मैं सितंबर से कहानी स्टार्ट किया हूं, पूरा सितंबर दूंगा। और मैं आपसे ये भी कह रहा हूं, अगर आपका एग्जाम अभी इधर पड़ने वाला है नवंबर दिसंबर में, तो मैं सितंबर से पहले भी जा सकता हूं, अगस्त भी जाऊंगा, जुलाई भी जाऊंगा, जून भी जाऊंगा और उन सबकी मैराथन क्लास लूंगा। मैं आपसे कह रहा हूं कि Current Affairs के लिए आपको इधर उधर नहीं भटकना पड़ेगा, एक ही क्लास में, एक ही सोर्स में, बिना किसी किताब को लिए, बिना कहीं और कहीं पे जाए, आप क्लास देखिए, आपको Current Affairs की कोई चिंता नहीं होने वाली है। सिंपल सी बात है। कुनो राष्ट्रीय पार्क को दर्जा कम, कुनो, कुनो राष्ट्रीय पार्क को दर्जा, देखो कुनो को अभी, अ, मतलब जल्दी ही दर्जा मिला है, मुझे सन नहीं याद आ रहा है। पहले कुनो था एक अभ्यारण्य, अभ्यारण्य का मतलब समझ लो राष्ट्रीय पार्क का छुटका भयवा, अभी इसको जल्दी ही राष्ट्रीय पार्क का दर्जा मिला है। ईयर मुझे एकदम अभी याद नहीं आ रहा है। ठीक है, सारी की सारी स्लाइड मैं आपको फिर से दिखा दे रहा हूं, आज बहुत स्लाइड थी, आ, सारी की सारी चीज़ें देख लो, मैंने आपको सारी चीज़ें बताई। ये सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड तो मैंने आपको ये दिखा ही दिया। ये जो, आ, क्या कहते हैं कुनो वाला था, कुनो है मध्य प्रदेश में, कुनो एक नदी है, चंबल, यमुना, ये सारी की सारा डेटा मैंने बता दिया। 8 चीता आया है, कहाँ से आया है? नामीबिया से, नामीबिया की कैपिटल भी बता दिया। अफ्रीका में, अफ्रीका का मैंने आपको डेटा ये बताया था कि अफ्रीका में टोटल है 54 देश और है छोटा। क्लियर है सारी की सारी चीज़ें। अतुल पाठक, मजा आ गया आज की क्लास में, मजा आना चाहिए बाबू, पूरा मजा आएगा। ठीक है, किसी को अगर कुछ अच्छा एक चीज़ और, अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो तो आप Perfect Academy के नंबर पे, वो, अ, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, यूट्यूब चैनल पे आप मैसेज कीजिए, आपका, अ, एज सून एज पॉसिबल उसका सॉल्यूशन होगा। किसी को कोई समस्या आज की क्लास में कोई भी क्वेरी है, देवेश शर्मा सर दो हज़ार, हाँ, सर 2018 में मिला। अच्छा, कुनो को राष्ट्रीय पार्क का दर्जा, हाँ ठीक है, सारे लोग सुन लो, कुनो को राष्ट्रीय पार्क का दर्जा 2018 में मिला है, ये बताए हैं देवेश जी। पहले उसके पहले वो अभ्यारण्य था, अभ्यारण्य का मतलब हो गया सेंचुरी, मतलब छोटा भाई था राष्ट्रीय पार्क का। अच्छा, मैं लोगो इधर शिफ्ट कराने की बात करता हूं, आप लोगों को पूरा डेटा दिखता नहीं है, ठीक है, मैं कहता हूं लोगों को मैं इधर इस तरफ शिफ्ट करवा दूंगा क्योंकि डेटा इस तरफ आ रहा है, मैं समझ गया आपकी प्रॉब्लम। हाँ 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 अतुल जी एकदम आपने सही राय दी है अतुल जी। अ, गुलशन क्या है, मतलब आपका प्रश्न मैं समझ नहीं पा रहा हूं गुलशन।
ठीक है, मुझे लग रहा है कि आप लोग समझ गए। मैं आपको अपनी पूरी बात बता चुका हूं। अब हम लोग करेंगे ऐसा काम कि अब हम लोग मिलेंगे अक्टूबर में, लेकिन मैं आपको फिर कह रहा हूं सितंबर का कोई भी डेटा आ, मतलब आप ये चिंता मत कीजिएगा कि सितंबर का कोई भी डेटा मतलब आपको नहीं मिलेगा। जो क्लास छुट्टी मैं मैराथन क्लास लूंगा और सितंबर का पूरा का पूरा डेटा आपको एक ही दो दिन में डिलीवर करूंगा जब मैं आ जाऊंगा। क्लियर है? ठीक है, तब तक सारे लोग अपना ख्याल रखना। मैं आप लोग को बहुत ही अधिक मिस करने वाला हूं, बहुत अधिक आप मुझे याद आने वाले हो। ठीक है, चलो, ठीक ठीक, गुड नाइट। हाँ, आज लास्ट सितंबर की लास्ट क्लास है, <laughs> यहाँ की परफेक्ट की लास्ट क्लास नहीं है। ठीक ठीक ठीक, ओके।